जय श्री कृष्णा। आज दिनांक दो दस दो हज़ार बीस में GEETADHAMGURUKUL की ओर से आपका फिर स्वागत है। कक्षा सेवन, पाठ नंबर तीन, और कल तक मैंने पढ़ाया था आपको, उसके आगे मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। कृपया ध्यान से सुने और ध्यान से पढ़ें। जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा। कवि क्या कहता है, लेखक क्या कहता है कि जिन लोगों ने सिर्फ इनको मैदानों में ही देखा होगा, क्योंकि उन्होंने शायद निकलते हुए पहाड़ों से, हिमालय से निकलते हुए नहीं देखा होगा, इसलिए कहता है लेखक कि जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा, ऊपर नहीं देखा होगा, उनके ख्याल में शायद ही ये बात आ सके। मतलब उनके ख्याल, उनके ध्यान में, ख्याल का मतलब क्या होता है? ध्यान। क्या होता है? ख्याल का मतलब होता है ध्यान। उनके ध्यान में शायद ही ये बातें आ सके कि बूढ़े हिमालय की गोद में, किसकी गोद में? बूढ़े हिमालय की गोद में। हिमालय को बूढ़ा बताया गया क्यों? बहुत पुराना है, इसलिए बूढ़ा कहा गया है। कि गोद में बच्चियाँ बनकर, बच्चियाँ किसके लिए कहा है? नदियों के लिए कहा है। किसके लिए कहा है बच्चियाँ? जो नदियाँ वहाँ से निकलती है उनके लिए कहा है कि बनकर ये कैसे खेला करती है। मतलब नदियाँ वहाँ से खिलखिल करती हुई और किस प्रकार वो खेला करती है। माँ बाप की गोद में नंग धड़ंग होकर खेलने वाली इन बालिकाओं का रूप पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्षक भले ही नहीं हो। माँ बाप, माँ बाप किसको कहा है? हिमालय की गोद को कहा है, हिमालय को कहा है। और गोद में नंग धड़ंग, बिल्कुल एकदम खुले से होकर के ये खेलने वाली इन बालिकाओं है। बालिकाओं का मतलब यहाँ पे है नदियाँ, जो भी नदियाँ निकलती है, जैसे गंगा, जमुना, जो भी नदियाँ पर्वत से हिमालय से निकलती है, उनके लिए कहा है कि नंग धड़ंग होने वाली बालिका, उनके लिए कहा है। का रूप पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्षक भले ही न हो, जो पहाड़ में रात दिन वहाँ रहते हैं उनके लिए भले ही आकर्षक हो, आकर्षक नहीं हो, यानी खिंचावदार नहीं हो, लुभावना नहीं हो, कैसा नहीं हो, भले ही उनके लिए लुभावना नहीं हो, लेकिन मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ, आकर्षक हुआ। लुभावना का मतलब क्या हुआ? आकर्षक और लुभावना एक दूसरे का पर्याय है, अर्थ है। तो लुभावना मतलब आकर्षक, और प्रतीक नहीं लेकिन मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ, मुझे तो बहुत आकर्षित हुआ। लेखक क्या कहता है कि ये चीज़ मुझे तो बहुत ही आकर्षित हुई। वह है रूप की हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी झिझक नहीं है। वो क्या कहता है कि हिमालय किसके लिए? समुद्र के लिए। क्यों? कि सारी नदियाँ सारी नदियाँ हिमालय में हिमालय से निकल करके कहाँ गिर जाती है? समुद्र में गिर जाती है। कहाँ गिर जाती है? समुद्र में गिर जाती है। और उनका दामाद कहने में कुछ भी झिझक यानी किसी प्रकार का शर्म नहीं है, किसी प्रकार की शर्म। झिझक का मतलब क्या होता है? शर्म। क्या होता है? शर्म। लेखक कहता है कि हमें इसमें किसी प्रकार की शर्म नहीं है। आगे नेक्स्ट में चालू रखें। और किसी प्रकार की शर्म नहीं है। नेक्स्ट में कालिदास के विहरूं यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा। किससे कहा? अपने मेघदूत से कहा। वेत्रवती बेतवा नदी। वेत्रवती क्या है नाम है? वेत्रवती दूसरा नाम क्या है? बेतवा नदी को प्रेम का प्रतिपादन देते जाना। किसने कहा है? कालिदास ने। किसने कहा है? कालिदास ने कहा है कि विहरी यक्ष ने, कालिदास के विहरी यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा कि वेत्रवती बेतवा नदी को प्रेम का प्रतिपादन देते जाना। किसका? प्रेम का प्रतिपादन देते जाना। तुम्हारी वह प्रियंसी तुम्हें पाकर अवश्य ही पसंद होगी। क्या होगी? तुम्हें पाकर के अवश्य ही पसंद होगी। कौन? प्रियंसी। ये बात इस इन चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई। क्या आ गई मुझे? अचानक याद आ गई और सोचा कि क्या सोचा? और सोचा कि शायद उस महाकवि को भी नदियों का से चेतन रूपक पसंद था। क्या था उनको? से चेतन। सन से चेतन मतलब संजीव, जिसके अंदर जीव हो उसको बोलते हैं से चेतन। क्या बोलते हैं उसको? से चेतन बोलते हैं। रूप पसंद था। दरअसल जो भी कोई नदियों को पहाड़ी घाटियों या समतल आंगनों के मैदान में जुदा जुदा शक्लों को देख, देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुंचेगा। कवि क्या कहता है कि दरअसल वास्तव में में कोई नदी, नदियों को पहाड़ी घाटियों, यानी कोई पहाड़ी घाटियों या समतल आंगनों के मैदानों से जुदा जुदा यानी अलग होते होते शक्लों को अगर देखेगा तो वह उसी नतीजे पर पहुंचेगा जो कि मैं जिस नतीजे पे पहुंचा हूँ। काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है। किसने कहा है? काका कालेलकर एक लेखक है, उसने नदी क्या कहा है? लोक माता, यानी हम सबकी माता कहा है। किंतु बनने से पहले यदि हमें इन्हें बेटियों के रूप में देख लें, अगर नदी बनने से पहले हम इसको नदियों के रूप में देख लें, किसके रूप में देखें? बेटियों के रूप में। किसके रूप में देख लें? बेटियों के रूप में देख, तो इसमें क्या हरज है? इसमें क्या हरज है, यानी कोई बात नहीं है। और थोड़ा आगे क्या है? थोड़ा आगे, थोड़ा आगे चलिए। इन्हीं में अगर हम प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा? प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा? ममता का एक और क्या? ममता का एक और धागा क्या है? ममता का एक और धागा है जिससे हम अनेक इनके साथ जोड़ सकते हैं। ममता का मतलब होता है प्यार, प्रेम। क्या होता है? और धागा है जिसे हम अनेक साथ जोड़ सकते हैं। और बहन का स्थान कितने कवियों ने इन नदियों को दिया है। कितने कवियों ने इनका बहन का भी किसका दिया है? बहन का स्थान भी दिया है। किसी कवि ने पुत्री का दिया है, किसी ने माता का दिया है, तो किसी ने बहन का भी। किसका स्थान दिया है? बहन का। कई कवियों ने। एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई, मेरी भावना क्या हुई? भावना। थो थोलिंड तिब्बत की बात है, ये थोलिंड को जगह है, तिब्बत की बात है कि मन उचट गया, मन एकदम बदल गया। उचट का मतलब बदलना एकदम से। तो तबीयत ढीली थी, क्या थी तबीयत ढीली मतलब खराब थी। समतल के किनारे, समतल के किनारे जाकर बैठ गया। कहाँ बैठ गया जाकर के? समतल के किनारे, जहाँ मैदान साफ होता है वहाँ पे। दोपहर का समय था, किसका समय था? दोपहर का समय था। पैर लटका दिए पानी में, थोड़ी देर में उससे प्रकृतिशील जल ने असर डाला और तन और मन ताज़ा हो गया। किसका समय था? दोपहर का समय था और पैर लटका दिए पानी में, थोड़ा ही देर में उस प्रकृतिशील जल जो प्रकृति से निकलता है जल, उसने असर डाला और तन और मन ताज़ा हो गया। क्या हो गया? तन और मन ताज़ा हो गया। लगा मैं गुनगुनाने, क्या कर, क्या लगा? मैं लगा मैं गुनगुनाने। एक कविता है जो आपको सुना सुन लो। जय हो सतलज बेन तुम्हारी, लीला अचरज बेन तुम्हारी, अचरज बहन तुम्हारी, हुआ मुदित मन हटा खुमारी, जाऊँ मैं तुम पर बलिहारी। तुम बेटी ये बाप हिमालय, चिंतित पर चुपचाप हिमालय, प्रकृति नटी के चित्रित पट पर अनुपम अनुभव भूत छाप हिमालय, जय हो समतल बहन तुम्हारी। क्या बोलते हैं? जय हो समतल बहन तुम्हारी। ये कवि नागार्जुन ये बात है कह रहा। कौन कह रहा है? कवि नागार्जुन। कौन कह रहा है ये? इसका लेखक कौन है? कवि नागार्जुन, जिन्हें एक कविता के रूप से ये छोटा सा कविता लिखी है यहाँ पे। जय श्री कृष्णा। नेक्स्ट मैं आपको फिर पढ़ाऊँगा कल।